हलो एव्रिवान वेल्कम ब्याक्तो इंग्लिश वहब एकेड़ मी अपने इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं इस सेचन में जहां हम common error की practice करते हैं यह common error practice set number third है तू नहीं है third है हम लोगों ने 2 common error के set कर लिए है 15-15 questions के तो यह इसका PDF डाउनलोड करने के लिए आप हमारे telegram channel को join कर सकते हैं link description box में है आप किसी भी competitive exam की preparation कर रहे हो जिसमें की English section से question पूछे जाते हैं तो उसमें grammar के rules जरूर पूछे जाते हैं grammar एक important part होता है competition में marks increase करने के लिए और उसमें जो common error पूछा जाता है या फिर जिसे grammatical error भी कहा जाता है वो इसको कर लेने से grammar के सभी rules लगभग complete हो जाते हैं तो किसी भी competitive exam जाते हैं तो उसके लिए काफी important part है तो अब तक हम लोगों ने दो पार्ट कर लिया है यानि कि 15 15 कोश्चन करके total 30 questions जो important grammar में common error से पूछे जाते हैं उसे हम लोगों ने complete कर लिया है आज चलते हैं set 3 की तरफ set 3 से यानि कि 15 15 कोश्चन के बाद हम लोग 31 कोश्चन से सुरू करेंगे 31 कोश्चन देखते हैं तो शुरू करते हैं तो इससे पहले यादि हमारे इस चैनल पर नाया है इंग्लिस वेकेड में पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले तो एकृस नमर कोश्चन है वी हैड स्वैं एक्रॉस दरीवर बिफोर दस ऑन सेट नो इरर या सेंटेंस कर रहा है कि हम लोग अग हरे मिल्ढ फॉर्ट हार एक ये व्फ्कराइब कर लिया पार कर लिया नहीं होगा से पहले इसमें कहां परेवहा हुआ है ये यह पैस्ट फॉर्म है तो स्वैं होता है स्वैं कहाँ पर द माधूरी को ध्यान से पढ़े माधूरी इसाल माधूरी इस में प्रीटी म looks more यह ग्लत हो जाएगा हमेशा। कूरे उसको का यूज करते हैं जैसे की बेद्ट सकता है जैसे कि ब्यूटिफ σब्सक्राइब कर बता इसके guards करते हैं जैसे को क्या वाइटिफर तुर से यहां पर मोला जाता है है अब बढ़ते हैं नेक्ट कोोष्चन की तरफ कि नेक्ट कोषण है 33 नमबर कोषण Every man and woman should vote for the candidate of their choice यानि कि परतेक बेक्ती और परतेक और यानि परतेक आदमी और परतेक और अपने च्वायस के अनुसार किसी भी कैंडिडेट को वोट कर सकते हैं और नो इर है इसमें हमें इरर बताना है तो सिंटेंस को स्टार्टिंग से पढ़े एक सिंगुलर सब्जेक्ट हो गया वो मैं भी एक औरत हो गई तो सूड़ वोट फॉर्ट फॉर्ट फॉर्ड दा कैंडिडेट ऑफ देर च्वाइस जब च्वाइस की बात किया जा रहा है तो भी मैं यानि कि या सिंगुलर खुद के 24 का रहेगा ना तो देयर च्वाइस यानि कि वह लोगों के छोड़े यहां पर सिंगुलर का प्रयोग की। जो है इसमें हमें बताना है तो सेंटेन्स के फर्स्ट पार्ट को ही देखे ड़ शेक्रेट्री एंड treasurer, we are not present यानि कि आपको हमने पढ़ाया है कि जब दो subject and से जुड़े, पहले subject के पहले कोई article लगा हो जैसे कि the और दूसरे subject और and से जुड़ते हैं ये दोनों subject और ये second subject है और इसके आगे कोई article नहीं लगा हो तो ये किस प्रकार से behave करेगा ये singular subject के जैसा behave करेगा ये singular subject कराएगा लेकिन first subject है और ये second subject है दोनों and से जुड़ते हो और दोनों के पहले कोई article लगा हो तब ये जाके plural बन जाता है यहाँ पे देखें तो the लगा है the एक ही से ये first subject है और इसके आगे लगा है the और ये second subject है इसके आगे नहीं लगा है आर्टिकल को या कैसा behave करेगा singular की तरह यहाँ वेयर का यूज़ न करके हम वाज का यूज़ करेंगे क्योंकि वाज सिंगूलर है वेयर प्लूरल है अब बढ़ते हैं next question की तरफ नेक्स्ट कोश्चन है थर्टिफाइप नमबर नाइदर रकेस नौर आई आर वी लिविंग फॉर हैदराबाद लिविंग फॉर हैदराबाद नो इरर इस sentence में हमें बताना है यह जब भी नाइदर और नौर से जुड़ा हो कोई subject तो हम हमेशा नाइदर और नौर के पर ध्यान देते हैं नाइदर और नौर से जुड़ा हुआ subject second subject second subject के अनुसार ही हम भर्व का यूज करते हैं जो यहाँ पर भर्व का यूज करेंगे किसके अनुसार? second subject के अनुसार तो देखें यहाँ यहाँ पर नाइदर रकेस यह फर्स्ट हो गया नौर आई, तो second subject कौन हो गया, आई, तो इसके अनुसार यहाँ पर भर्व का यूज़ करेंगे, न कि इन दोनों को जोड़ करके, तो यहाँ पर आई के साथ है, क्या यूज़ करेंगे हम, एम का यूज़ करेंगे, आर का यूज़ नहीं किया जाता है, तो इस प्रकार option C, इसका correct answer है, अब बढ़ते हैं, 36 number question की तरफ, death is preferable than life, no error, sentence को ध्यान से पढ़ें, death सही है, death singular है, इसके साथ is correct है, preferable than life, तो prefer के साथ क्या यूज़ किया जाता है, या हमेशा, या fix है, prefer के साथ, जब भी यूज़ किया जाएगा, वो यूज़ किया जाएगा, जाएगा, जाएगा, जब भी prefer किया जाता है, तो two का यूज़ किया जाता है, then का नहीं, comparison दर्साने के लिए, तो यहाँ पर then का यूज़ गलत है, यहाँ पर two होगा, क्योंकि जब, जैसे की होता है, I prefer, like, I prefer tea, two coffee, यानि कि मैं कोफी से ज्यादा चाय को पसंद करता हूँ, तो prefer के B resembles to his father, not only his physical features, but also in habits, इसमें हमें error बताना है, तो रामु, closely, या A part बिल्कुल सही है, B resembles to his father, not only in physical features, but also in habits, तो यहाँ तक तो सही है, लेकिन resemble जो word है, या अक्सर पूछा जाता है, resemble, क्योंकि resemble के साथ no preposition, कभी भी आये, resemble और common error में दिया हो, और इसके साथ कोई preposition लगा हो, तो आप हमेशा उसके साथ, उसको tick कर देंगे, क्योंकि इसके साथ, कोई भी preposition का use नहीं किया जाता है, यह भी fix है, तो यह सब fixed question होते है, इस प्रकार का question, इसमें option B correct है, इसके साथ two का use नहीं किया जाएगा, resemble, किसी भी preposition को नहीं रखता है, अपने साथ next question है, 38 number question, after he had reached the two first chapter of the novel, he felt like reading the book at one sitting, यह एक के बार बैठे हुए, वो एक novel के दो चाप्टर को पढ़ जाता है, वो ऐसा पसंद करता है, एक question कह रहा है, और no error है, इसमें हमें error बताना है, कहां है, तो सबसे पहले sentence के first part को देखे, after he had read, सही है, after he had read, the two first chapter, यहाँ ordinary, ordinary के प्रकार को हम देखे, जिसे कहा जाता है, तो यहाँ पे ही error है, किस प्रकार का error है, तो इसे ordinal adjective कहा जाता है, क्या कहा जाता है, जब number बाला जो आता है, उसे कहा जाता है, ordinal objective, तो इसे हमें सजाने का तरीका पता होना चाहिए, तो यहाँ two first chapter, यानि कि दो पहला chapter नहीं होगा, यानि कि पहले का है, दो चाप्टर, जैसे कोई भी बूक है, उसका first chapter और second chapter, तो इस प्रकार से होगा ना, first two chapter, तो यहाँ इसको यहाँ करेंगे, और इसको यहाँ यानि कि first two chapters, तो option A में ही incorrect है, यहाँ ordinal जो adjective है, इसी में error था, अब बढ़ते हैं next question की तरफ, next question है, 39 number, 39 number question कर रहा है, if it's not tomorrow, we will go skating, no error, यानि कि यदि यहाँ पर tomorrow लगा है, यानि आने वाला कल, और यहाँ पर past लगा है, देखते ही आप समझ जाएंगे कि यह future है, और यहाँ पर past है, हो सकता है, कभी, कभी भी भी नहीं हो सकता है, और यहाँ पर future है, तो यह किस प्रक sentence के आगे conditional word लगा हो, जैसे if conditional word है, if यानि कि conditional word है, तो यहाँ हमेशा present में होगा, यदि दूसरा future में हो, तो यहाँ पर देखें, यह sentence future indefinite में है, तो यह present में होगा, सुनोज का यूज का यूज करेंगे, तब जाके correct sentence होगा, option में इसके a में error था, 14 number question को देखे, a quarrel arose between the five members, and for a time, it appeared as if the party had been heading for a split, no error, तो first sentence को ही ध्यान से देखे, यदि हम, the quarrel arose between the five members, यहाँ किस के बारे में बात किया जा रहा है, five members के बारे में, तो यह between का use यहाँ पर गलत है, क्यूं, तो हम बताते हैं, क्योंकि, एक word होता है, among, और एक होता है, between, जब भी, दो लोगों के बारे में बात किया जाए, only दो लोगों के बारे में, only, यानि कि केवल और केवल दो बेक्ती के बारे में, तब between का use करेंगे, लेकिन दो से अधिक, more than, two, तब इसके साथ हम हमेशा, among का use करते हैं, और यहाँ पर five members, यानि कि दो से अधिक के बारे म में गलती था, अब बढ़ते हैं, next question की तरफ, 41 number question है, 41 number question को देखे, लता parted with her mother, with tears, but the journey to Delhi assumed her, यानि कि लता parted with, तो यहाँ भी, इसमें भी हमें, यहाँ पर error देखने को मिल जाएगा, preposition में, क्योंकि with का use, यहाँ पर गलत है, with के जगा पर in का use करेंगे, क्यों इन का use करे करेंगे, क्योंकि in tiers होता है, जो यहाँ पर tier आया, sorry, यहाँ पर with का use सही है, यहाँ पर जो है, इन का use करेंगे, यहाँ पर बिल्कुल correct है, यहाँ पर किसी परकार का कोई error नहीं है, तो यहाँ पर देखें, तो in tiers, यानि कि आसों में, इसका मतलग होता है, लता parted with her mother, यहाँ कि अपनी मा से अलग, मा से अलग हो रही थी, तो in tears but the यानि कि उसके आख में आसु आगए इसके sense में है तो in tears होगा न कि with tears option C correct होगा 42 नमर कोशन देखे neither the size nor the color but the gloves were right तो अभी एक कोशन आया था neither nor से neither nor से एक कोशन आया था तो इस प्रकार के sentence को हमने कैसे बनाया था जो भी यहाँ पर भर्व यूज किया जाएगा यहाँ पर जो भर्व यूज किया गया है वो किस के अनुसार होगा वो second verb के अनुसार होगा हमेशा second subject के अनुसार यूज किया जाता है second subject क्या है पहला subject है the size second है nor the color यहाँ पर जो color है the color और यह सेकेंड है यह किस प्रकार का सब्जेक्ट है तो यह है singular subject और singular subject के साथ singular verb का यूज करते हैं और यहाँ पर where का यूज किया गया है जो की plural है तो प्लूरल है तो इसलिए यहाँ पर हम वाज का यूज करेंगे तब जाके sentence correct होगा इसके option D में गल्ती था अब बढ़ते है next question की तरफ next है 43 number question everyone of the staff present here as given a days pay as their contribution to the fund यानि कह रहा है everyone of the staff present here यहां तक तो सही है as given as a days pay as their contribution यहां पर their का use किया गया है और subject देख रहे हैं कि every का ईचिया गया है का यूज किया जाएगा जब स्ब्जेक्ट बेह बścieं को आता है वह वेखालाताइब ईवरी वन एवरीवन या फिर कोई भी सिंगुलर के लिए हम यहां पर किसका यूज करेंगे यहां पर देयर का यूज न करके हम उसके जगह पे हीज का यूज करते हैं तब जाके सेंटेंस करेक्ट होगा तो ऑप्शन डी में इनकरेक्ट था 44 nummer question देखे है is the found guilty on murder the accused word sentence today यानि कि दोसी पाय जाने पर जो accused था दोसी था उसको क्या किया गया sentence today फासी की सज़ा दे दिया गया तो sentence को ध्यान से पढ़ है है found guilty on murder नहीं morder के ऊपर थोड़े morder के साथ जब भी use किया जाएगा murder के साथ नहीं guilty के साथ तो off का use किया जाएगा जिसे guilty of morder या फिर guilty of guilty of theft यानि कि चोरी के लिए दोस्य जो भी हो यहाँ पर off का use करेंगे guilty के साथ यह हमेशा ध्यान में रखेंगे इस प्रकार से option B में incorrect था और आज का ये रहा last question 45 number और total 15 questions हो जाएंगे आज के और यह set 3 है इसलिए 3045 number question last है if I would have worked regularly I would have passed the examination यह भी किसका sentence है यह भी conditional का sentence है conditional sentence मैंने पढ़ाया है तो वहाँ पे जाके आप देख सकते है conditional sentence में यदि आप से गलती हो रहा हो तो जब भी conditional word लगा हो उसके बाद वाले sentence में would plus have plus B3 यदि हो तो उसके बाद वाला sentence जो होता है यहाँ से आप देख सकेंगे if I would have worked regularly I would have नहीं यहाँ पे अब I had का यूज किया जाएगा यानि कि पहले जब would have लग गया तो उसके बाद had का यूज किया जाएगा जिसमें conditional word नहीं लगा हो इसमें conditional word लगा है if if के साथ would plus have और जिसके साथ would बाकी के sentence के साथ had plus B3 तो यहाँ पे would have नहीं बलकि had का यूज करेंगे तब जाके विलकुल correct होगा तो इस प्रकार से यह था आज का total 15 questions और इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल एडिटोरियल वोकाइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ से जाके इसका PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप हमारे इस चैनल पे न्यू है तो चैनल को दहिंदू एडिटोरियल वोकाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और डेली दह